वेल्कम टू एबी सी केमपस आज हम कंपनी देट 2017 में सेक्शन 167 कवर कर रहे हैं जिसका टाइटल है तो चाहे डिरेक्टर के तौर पर काम करना हो या चीफ एक्जेक्टिव के तरफ तौर पर करना हो तो उस शक्स की कॉंसेंट हासिल करना बहुत जरूरी है लौ ने जो रिस्टिक्शन इस सिलसले में लगाई भी है वो यह है कि Unless a person जो के एक individual होगा क्योंके डिरेक्टर या चीफ एक्जेक्टिव जो है वो natural person होते है राइटिंग भी जो जो जबानी नहीं होनी चाहिए राइटिंग में होनी चाहिए तो दे कंपनी फोर सच अपॉइंटमेंट और नॉमिनेशन कि जब तक उसने कॉंसेंट इन राइटिंग ना दियो तो क्या क्या नहीं कर सकते यानि किसी कोई राइटिंग में कॉंसेंट के बगएर उसे डाइटिंग या चीफ एक्जेक्टिव अपॉइंट या नॉमिनेट नहीं किया जा सकता ना ही कोई शक्स जब तक उसने कॉंसेंट इन राइटिंग ना दी वियो कंपनी को वो अपने आपको ये रिप्रेजेंट कर सकता है कि जी वो डिरेक्टर का आफिस होल्ड करता है या वो उस कंपनी में चीफ एक्जेक्टिव का आफिस होल्ड करता है तो उसको कोई रिप्रेजेंट भी नहीं कर सकता है इस एंगल से ना वो खोद ना कोई और कोई भी परसन उसको डिस्क्राइब या नेम भी नहीं करेगा कि जी हमारी कंपनी का डिरेक्टर या चीफ एक्जेक्टिव है या प्रोपोस डिरेक्टर या चीफ एक्जेक्टिव है जब तक कि उसने कंपनी को कॉंसेंट ना दियो in writing to the company for such appointment or nomination तो ये बड़ी important बात है कि किसी की मर्दी के बगएर उसे डिरेक्टर या चीफ एक्जेक्टिव बनाया नहीं जा सकता represent नहीं किया जा सकता, describe नहीं किया जा सकता उसकी बज़ा ये है कि हम law में देखते हैं कि डिरेक्टर की बहुत ज्यादा responsibilities हैं कई जगा पर अगर company certain way में compliance नहीं कर पाती तो फिर जो penalties लग रही होती है, वो directors को लग रही होती है उनकी obligation create हो रही होती है तो किसी को उसकी proper मर्दी के बगएर उसकी consent writing में हुए बगएर उसको आप इस position पे नहीं ला सकते कि वो ये responsibility खामाखा उठा रहा हूँ फिर ये जो consent होती है ये company की तरफ से registrar को भी file होनी चाहिए इसका जो time period है वो है 15 days का कि 15 days के अंदर अंदर वो registrar को file करनी है तो consent given to the company as above shall be filed with a registrar within 15 days दे रहो तो basically appointment और nomination के 15 days के अंदर हम submit करवा रहे होते हैं विद्दा registrar तो ये restrictions थी और उसकी filing की requirement थी and that's all for today have a good day